राम मंदर जो सैक्डू वर्ष की इंतिसार के बाद लगभग तयार हो चुका है और राम लिला उसमें विराचमान होने जा रहे हैं ऐसे में राम मंदर को भव्य बनाने के लिए इस्तिमाल होनी वाली हरी चीज चर्शा में है फिल्हाल बात राम मंदर में लगने वाले घंटे की जिसे रामेश्वरम में तयार कर अयोध्या लाय गया है कहते हैं कि मंदर में घंटी इसलिए इस्थापिर की जाती है जिससे मंदर में इस्थापिर ध्वान की प्रतिमा में चेतना जागरित हो ऐसे में राम विला को जागरित करने के लिए ये खास घंटा तयार किया गया है इस घंटे की चर्शा होना लाज़नी है क्योंकि ये घंटा अपने आप में बिल्कुल खास है इस घंटे का वजन 600 किलो है जो उस पर लिखा है राम का नाम इस घंटे को अश्टित हादू से तयार किया गया है आपको बता दें कि इस घंटे को तयार करना कोई आसान काम नहीं था बल्कि इसे तयार करने में 400 के करीब कर्बचारी लगे है जिड़ोंने दिन रात एक गट इस विशाल घंटे को तयार किया है घंटे को मंदर में स्थाबित करने से पहले श्रद्धालू उसकी दर्शन के लिए पहुँच रहे है उस दोरान वे घंटे को माथे से लगाकर जैश्री राम का उच्चारन करना ही है दर्शन के लिए पहुचे श्रद्धालू का क्या कहना है सुने पेली दर्शन तो इस घंटी को उतरप्रदीश की जली सिर के एक परिवार की ओर से तयार करवाया है जिसे ये परिवार राम मंदिर ट्रस्ट को समर्पित करेगा नमस्कार मैं हूं मानक गुपता अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हाँ हमें सबस्क्राइब और फॉलो करना न भूलें ताकि आप देश और दुमिया की कोई खबर मिस न करें तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए जूस 24